कल मैंने देखा आपको भी बुरा लगा मैं आपके कमरे में जब चाई पे ने आया आपने मेरे साथ अपना दुख शेर किया कि जब LG साब ने भाशन शुरू किया ये सारे खड़े हो गए नारे लगाने क्या कश्मीर फाइल टैक्स फ्री करो और पीछे से दो ज़नें कह रहे थैं दारू के दुकाने बंद करो अब इनको भी नई पता है आज नारी किस चीज के लगाने ओँपर से आया तो था उपर से आया तो था दो ज़नें कह रहे थ melod को अबन करो तो जैसे रैलियां होती है उसमें कुछ टीवी वाले माइक लगा देते हैं कि हाँ जी किसलिए आए हो तो वो यू यू देखता है किसलिए क्या हाल बना दिया इनका इस लिए थोड़ी राजनी दिमाय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बबली उस पिक्चर में एक सीन था कुछ लोग एक लेता के घर के सामने जाते हैं हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो नहीं था बाहर आता है क्या मांगे हैं तो सारे इनको पता ही नहीं क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनीती करने आये थे पिक्चरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे घर जाके बच्चे पूjoj पूछेंगे पापा क्या काम करते हो पिक्चरों के पोस्टर लगाता हूँ आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरन लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया आठ साल खरात कर दो विवेक अगनी होत्री के चर्णों में उनको शरन लेनी पड़ रही है बचा लो बचा लो अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे हैं कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौर्क है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन के अंदर टैक्स फ्री की क्या जरूरत है यूट्यूब पे क्यो ने डल कल एक मैंने पार में पड़ा हर्याना के अंदर भारते जंता पार्टी का एक MLA था उसने का आज में पार्क के अंदर इसकी फ्री स्क्रीनिंग करूंगा तुरंत विवेक अगनी होतरी का ट्वीट आया खटर साथ के खटर साथ देखो यह फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके कर क्षमीरी पंडितों के नामपे करोड़ो कम आगया और तुम लोग पोस्टर लगाते रहे हैं क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार आंखें खोलो तुम लोग भेड़ बक्रियों के तरह हांक रखा है पूरे बीजेपी वालों को भेड़ बक्रियों के तरह हांक रहे है एक दिन बोले तीन काक्रिशी कानून लेके आए हैं बहुत शांदार है और फिर नीचे मेसेज आया भी सारे जने तारीफ परो मोदी जी कि सारे बोले वाह मोदी जी वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सदन के अंदर इन लोगों ने उन तीनों कानून की खुब तारीफ की थी बोले क्या मास्टर स्ट्रोक है और क्या शांदार कानून लेक्या है एक साल के बाद फिर आया वे तीनों कानून वापस ले लिए बोलो फिर तारीफ करो मोधी जी की वही कानून बिकार थे मोधी जी क्या इसी सदन के अंदर इन लोगों ने इतनी बेशर्मी दिमाग पे ताला लगा रखा इन्हों ने का वाह मोधी जी वाह क्या तीनों कानून खराब थे आपने वापस ले लिए अदेश को बचा लिया क्या मास्टर स्ट्रो इए क्या हाल बना दिया आप लोगों का यार फिर थोड़े दिन बात बोले भी दारू की दुकानों के खिलाफ करो फिर सारे जैने दारू की दुकान बंद करो अब दारू ठीक हो गई अब दिली में आज कल तो शोर नहीं करते तुम लोग आप कश्मीर फाइल आ गई पहले क्रिशी कान वंद रोज काम दे रखा है तुमको कुछ ना कुछ उपर से आ जाता है काम दे रखा है आप दारू की दुका ने मेरा एक ही निवेदन है मेरे बीजेबी के साथियों से आप तो अपनी हो कि आप तो सब्ण नेरे चोटे भाई बढ़े भाई बिदुरी साथ तो बढ़े भाई हैं मेरे आप तो सारे अपने olarak हो यार ठोड़ा सा देश के बारे में सोचो यार थोड़ा देश के बारे में सोचो हिटलर भी जो था वो कम से कंबने चम्रब्रशों नौकरी देता था रोजगार देता था आई तिहास उठाके पड़ो उसने रोजगार तो दिया था इन्होंने क्या दिया आपको आपके बच्चों को नौकरी दी आपके घर में कोई खाने पिने का इंतिजाम करा आपकी बिजली का इंतिजाम करा केजरी वाल काम आता है आपक बारा लाग वैच्चों को नौखरी दिये मैंने स्कूल ठीक कर दीए इस्पदाल ठीक कर दीए आपके घर में कोई बिमारों केजरी वल दाओंटा मुधी दाओंचाता केजरी वाल काम आया मैं बीजेपी के सारे कारेकरताओं से कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो बीजेपी के सारे सपोर्टर्स को कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो ये भेड़ चाल बंद करो भेड़ बक्रियों के तरह हांक रहे हैं या आपको ये सब बंद करो दिमाग खोल क कि सारे जने बीजेपी छोड़ के आम आदमी पार्टी में आ जाओ आपको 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 इज्जित मिलेगी सम्मान मिलेगा आपसे कता ही जुटे नारे ने लगवाएंगे राष्ट निर्मान में आपको साथ लेंगे हम राष्ट निर्मान करेंगे आपके साथ मिलेगे यह पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे जुटी फिल्मों के और जो भी करना हो कम से कम्यार ये पिक्चर का प्रॉमोशन करना दो बंद các गंदे लगते हो तुम लोग अच्छी शोभानी देता वोगो ज्चुछ आदमी हो कुछ कुछ करने आये थे राजनीति में कहा पिक्चर के पोस्टर और प्रॉमोशन करने में लगा दिया इन्होंने एक चिठी लिख दी चुनावायोग को कि हम तीनों MCD को यूनिफाय कर रहे हैं इसलिए चुनाव टाल दो चुनावायोग उन्हें चुनाव टाल दिया कल को दिसंबर में गुजरात के चुनाव हो रहे हैं अब जनता कह रही है यह गुजरात हारेंगे अब अगर यह गुजरात हारेंगे तो यह दस दिन पहले चिठी लिख देंगे चुनावायोग को कि भई हम गुजरात को और महाराष्टर को एक कर रहे हैं इसलिए गुजरात के चुनाव टाल दो गुचरत के चुनाव तल जाएंगे अगली बार ये लोग सबा हारेंगे चिठी लिख देंगे जी ये पारलिमेंटरी फॉर्म आफ सिस्टम बड़ा खराब है हम प्रेजिडेंशल फॉर्म आफ सिस्टम ला रहे हैं समविधान बदल रहे हैं दो चुनाव तल जाएंगे लिख के हमजád बना रखा इनोंने नौ तंकी करक्खे इनोने भारित जनतंत्र है देश ये बरदाश्त नहीं करने वाला जो उन्होंने नौटंकी करक्खी है कि केहते हम दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है हम तो जी दुनिया के सबसे छोटी पार्टी हैं फिर भी डर गए तुम लोग दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी दुनिया की सबसे छोटी पार्टी से डर के बाग गई क्या कायर हो वह अश्याँ ogram हिमत है तो हिमत है तो चुनाओडर के दिखाओ बेजय पीवालो मां मां जाएंगे तुम इंदो तो चुनाव लड़के दिखाओ कहते हो 56 इंच का सीना है नहीं तो मान लो 56 इंच का सीना नहीं है जूट है यह